Hyundai exter India में जैसे ही लॉन्च हुई, इस गाड़ी की हमें दस हज़ार से भी ज़्यादा बुकिंग्स देखने के लिए मिली और इस गाड़ी की सक्सेसफुल लॉन्च देखते हुए Hyundai वालों ने ये सोचा है कि क्यों ना एक और नई माइक्रो एसयूवी इंडियन मार्केट में उतार दिया जाए, जो कि हमें ऑलरेडी साउथ कोरियन मार्केट में धड़ल्ले से बिकती हुई दिखाई देती है और इस गाड़ी का नाम है Hyundai Casper. जी हाँ, Hyundai Casper भी आपको एक माइक्रो एसयूवी सेगमेंट में ही देखने के लिए मिलने वाली है और ये गाड़ी अब इंडिया में भी देखने के लिए मिलेगी। तो इस गाड़ी की लॉन्च कब रहने वाली है, प्राइस क्या रहने वाली है, सब कुछ मैं बताऊंगा, पर उससे पहले आप जल्दी जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को भी लाइक कर देना और हो सके तो अपने दोस्तों को शेयर भी कर देना ताकि उन्हें भी ये पता चल सके कि एक नई Hyundai की कार लॉन्च होने वाली है जिसका नाम है Hyundai Casper और ये भी रहने वाली है एक माइक्रो एसयूवी। तो इस गाड़ी की जो डायमेंशंस है वो ऑलरेडी हम लोगों को टाटा पंच जैसी ही देखने के लिए मिलेगी और ये भी एक टाटा पंच कॉम्पिटिटर ही रहने वाली है। लेकिन इस गाड़ी की जो लुक्स हैं वो आपको काफी डिफरेंट और काफी सर्कुलर शेप में देखने के लिए मिलने वाली है। इस गाड़ी की लॉन्च डेट की बात करें तो इस गाड़ी की लॉन्च गूगल के हिसाब से आपको ये गाड़ी 2025 में अक्टूबर वाले महीने में देखने के लिए मिलेगी। वहीं Hyundai Casper की जो प्राइस रहने वाली है वो आपको मात्र चार लाख से स्टार्ट होते हुए दिखने वाली है, जो कि सेवन लाख तक पे जाकर के एंड हो जाएगी। इस गाड़ी की जो साइज है वो काफी छोटी देखने के लिए मिलती है, उसी वजह से इस गाड़ी की जो प्राइस है वो भी काफी छोटी देखने के लिए मिलने वाली है हम लोगों को। Hyundai Casper एक middle class family के लिए बहुत ही ज्यादा बेटर गाड़ी रहने वाली है, क्योंकि इसमें आपको काफी फ्यूल एफिशिएंट इंजन देखने के लिए मिलेगा और उसके साथ ही साथ इस गाड़ी की जो प्राइस रहने वाली है वो भी हमें काफी कम देखने के लिए मिलने वाला है। और इसकी बेस वाली मॉडल जो रहने वाली है उसमें आपको सिर्फ वन लीटर की इंजन देखने के लिए मिलेगी, जो कि आपको 67 पीएस तक की पावर प्रोड्यूस करके देगी। और वहीं जो इसकी टॉप मॉडल वाली वेरिएंट रहने वाली है उसमें आपको वन लीटर की टर्बो पेट्रोल इंजन देखने के लिए मिलेगी, जो कि 100 पीएस तक की पावर प्रोड्यूस करके देगी। वहीं हमें इस गाड़ी की इंटीरियर पे काफी एडवांस फीचर्स भी देखने के लिए मिलेगी, जैसे कि 8 इंच की टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने के लिए मिलेगा, ऑटो एसी देखने के लिए मिलेगा और उसके साथ ही साथ हमें इसमें एलईडी लाइट्स भी देखने के लिए मिलेंगी। वहीं ये गाड़ी माइक्रो एसयूवी के साइज में होते हुए भी आपको सनरूफ ऑफर करेगी और इसकी जो व्हील साइज रहने वाली है वो आपको 17 इंच की अलॉय व्हील्स देखने के लिए मिलेंगी। और तो और ये गाड़ी आपको manual as well as automatic transmission दोनों ही ऑफर करेगी। वहीं इन सारी फीचर्स के साथ ही साथ आपको कनेक्टेड कार टेक्नोलॉजी भी देखने के लिए मिलने वाली है। इस गाड़ी की लुक की बात करें तो लुक आपको काफी डिसेंट और जेन्युइन सा देखने के लिए मिलने वाला है, क्योंकि इस गाड़ी की जो हेडलैम्प्स हैं वो एक सर्कुलर शेप में देखने के लिए मिलेगा, जो कि आपको एक्स्टर में स्क्वायर शेप का देखने के लिए मिलता है। वहीं इस गाड़ी की डीआरएल लैंप्स की बात करें तो डीआरएल लैंप्स भी इसकी काफी हद तक अच्छी देखने के लिए मिलने वाली है। इसकी रेडिएटर ग्रिल भी काफी यूनिक सी देखने के लिए मिलेगी। कुछ हद तक देखने में ऐसी लगती है जैसे कि एक ईवी कार की रेडिएटर हो, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, ये एक ईवी कार नहीं, ये एक पेट्रोल इंजन कार रहने वाली है। वहीं गाड़ी की जो साइज है वो काफी ज्यादा छोटी देखने के लिए हमें मिलती है, जिसकी वजह से इसकी जो साइज है हमें लगती है जैसे कि नई नैनो लॉन्च कर दी गई है। और ये गाड़ी माइक्रो एसयूवी है तो उसके वजह से ये गाड़ी काफी हद तक अच्छी खासी ऑफ रोडिंग आपको प्रोवाइड करा के दे देती है। तो आपको काफ़ी मज़े आने वाले हैं छोटे मोटे ऑफ रोडिंग करने में और छोटे मोटे ऑफ रोडिंग ट्रिप्स भी करने में। अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी की सेफ्टी की। तो क्या इस गाड़ी में हमें फाइव स्टार रेटिंग सेफ्टी देखने के लिए मिलता है? जी नहीं, बिल्कुल ही नहीं। लेकिन उसके साथ ही साथ इस गाड़ी में हमें सिक्स एयरबैग्स देखने के लिए मिलने वाले हैं, जो कि इस गाड़ी की जो सेफ्टी है थोड़ी सी इन्हांस कर देती है। और इस गाड़ी की जो सेफ्टी रेटिंग है वो काफ़ी कम देखने के लिए हमें मिलती है। टू टू थ्री स्टार तक की रेटिंग हमें देखने के लिए मिलती है कैस्पर में। लेकिन इस गाड़ी की जो सेफ्टी फीचर है वो थोड़ी सी इन्हांस है, जैसे कि इसमें आपको सिक्स एयरबैग्स मिल रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल मिल रहा है, एबीएस मिल रहा है। तो इन सारी चीज़ों की वजह से ये गाड़ी थोड़ी सी सेफ देखने के लिए मिलती है हमें। लेकिन एक प्रॉपर सेफ कार इसे हम कंसिडर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि देखो यार प्राइस जो है वो काफ़ी कम है इस गाड़ी का, तो सेफ्टी तो ना के बराबर ही हम इस गाड़ी से एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन फिर भी मिला जुला कर गाड़ी बहुत ही अच्छी है। अगर हम सिर्फ ट्रैवलिंग के नज़रिए से देखें तो ये गाड़ी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है एक middle class family के लिए, ना कि एक सेफ्टी के हिसाब से। तो इस गाड़ी को जितना सावधानी से चलाएं वो ज़्यादा ही बेटर रहेगी। इस गाड़ी में आपको दो डीआरएल लाइट्स देखने के लिए मिलती हैं, एक जो आपको बम्पर के टॉप पे देखने के लिए मिलता है और दूसरी जो डीआरएल लैंप्स है वो आपको हेडलैम्प के आउटर हाउसिंग पे देखने के लिए मिल जाता है। फिलहाल इस गाड़ी के बारे में इतनी ही अपडेट आई थी, तो वीडियो करते हैं यहीं पे एंड। फिर मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को भी लाइक करते हुए जाएं, और हो सके तो वीडियो को शेयर भी कर दें अपने दोस्तों तक, ताकि उन्हें भी पता चल जाए कि यार Hyundai की एक और नई माइक्रो एसयूवी लॉन्च होने वाली है।